आइए मित्रों, <clears throat> अब हम लोग आगे बात करेंगे Resistance और Resistivity. बहुत कंफ्यूजन होता है हम लोगों को एग्जाम में जब हम लोगों के Resistance और Resistivity पूछी जाती है। बेसिकली प्रॉब्लम क्या होता है कि दोनों लगभग मिलते जुलते शब्द हैं, सिर्फ थोड़ा सा अंतर होता है। और अक्सर कम से कम कभी-कभी जैसे उनका एसआई यूनिट पूछ लिया गया, कभी-कभी उनकी वैल्यू पूछ ली गई, तो हम लोग लेकर उसको परेशान रहते हैं। इसीलिए आज मैंने क्या किया है, दोनों को एक साथ लाने की कोशिश किया है और आज हम दोनों लोग एक साथ समझेंगे। आइए देखते हैं Resistance क्या है। जो Resistance होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ के। Resistance क्या होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ के। मतलब किसी भी कंडक्टर के अगर आप लेंथ को इंक्रीज करेंगे, अगर आप उसके लेंथ को मान लीजिए इंक्रीज कर रहे हैं, तो क्या होगा, उसका Resistance बढ़ेगा। लेकिन जो Resistivity होती है वो लेंथ पे डिपेंड नहीं करती, does not depends on length. Resistivity कभी भी लेंथ पे डिपेंड नहीं करती, इस बात को ध्यान से समझिएगा। दूसरी बात, जो Resistance होता है हमारा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है क्रॉस सेक्शन एरिया के। मतलब जो क्रॉस सेक्शन एरिया होगी, जो क्रॉस सेक्शन एरिया होती है उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मींस अगर हम लोग एरिया को बढ़ाएंगे तो Resistance कम होगा, और अगर हम लोग Resistance को बढ़ा रहे हैं तो क्रॉस सेक्शन एरिया कम हो जाएगी। जबकि यहां पे क्या होता है, क्रॉस सेक्शन एरिया पे डिपेंड ही नहीं करता। डज मतलब यहां पे क्या हो रहा है, जो क्रॉस सेक्शन एरिया है, जो क्रॉस सेक्शन एरिया उस पर डिपेंड नहीं करता। It does not depend on cross section area, मतलब ये डिपेंड नहीं करेगा। Resistance डिपेंड करता है क्यों? क्योंकि इसलिए कि अगर हम Resistance बढ़ा रहे हैं तो क्रॉस सेक्शन एरिया में तो उसकी कम करनी पड़ेगी। अगर क्रॉस सेक्शन एरिया अगर कम है तो Resistance ज्यादा होगा। जबकि यहां पे क्या हो रहा है कि डिपेंड ही नहीं कर रहा है। तीसरी बात, ये क्या होता है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है Resistance. बात समझिए, देखिए चूंकि ये मेटल है और कंडक्टर है तो ये टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा। और यहाँ पे भी क्या होता है कि ये भी टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। एक दोनों में क्या होती है, ये कॉमन चीजें होती हैं, ये कॉमन चीजें होती है कि ये भी टेम्परेचर पे डिपेंड करता है और ये भी टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है। दूसरी बात, ये क्या होता है कि किसी भी मटेरियल के नेचर पे डिपेंड करता है Resistivity, जबकि जो हमारा Resistance है वो भी नेचर ऑफ मटेरियल पे डिपेंड करता है। इसलिए हम लोग ये कह सकते हैं कि जो हम लोगों का ये दो पॉइंट है और ये दो पॉइंट है, ये दोनों में क्या है, कॉमन है। मीन्स क्या हो गया, टेम्परेचर और नेचर ऑफ मटेरियल दोनों डिपेंड करे, चाहे वो Resistance हो चाहे वो Resistivity. बल्कि जबकि हमें लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया जो होती है वो Resistivity पे डिपेंड नहीं करती, जबकि Resistance पे डिपेंड करता है। और सबसे बड़ी बात जो अक्सर हम लोग कंफ्यूज रहते हैं वो क्या है कि जो Resistance का हमारा एसआई यूनिट होता है वो होता है ओम।
इसको ध्यान से समझिए, इसको हम लोग ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं। जबकि जो Resistivity होती है ये होता है ओम मीटर। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, फिर से ध्यान सुनिएगा। जो Resistivity का हमारा एसआई यूनिट होता है वो होता है ओम मीटर, जबकि जो हमारा Resistance का एसआई यूनिट होता है वो होता है ओम। इतनी बात समझ में आ गई। आगे देखते हैं। अब चूंकि क्या है, जो Resistance हमारा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ है और inversely proportional to cross section है, तो हम लोग क्या कह सकते हैं, R is directly proportional to length upon cross section area. और यहीं से रो वैल्यू आती है हमारे पास, Resistivity यहीं से आती है, और यहीं से क्या करते हैं हम लोग, Resistivity को डेवलप करते हैं, यहीं से Resistivity डेवलप करते हैं। क्योंकि होता क्या है, जब प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट यहाँ पे आएगा, और ये जो होता है एक्चुअली में प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट की तरह काम करता है, क्योंकि जो हमारा Resistance है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया के, तो जब प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटेगा तो ये श्योर है कि हमारे पास एक कांस्टेंट टर्म आएगा। और है क्या ये, यहाँ पे तो कांस्टेंट टर्म है, लेकिन ये भी डिपेंड करता है नेचर ऑफ मटेरियल पे और टेम्परेचर पे। आइए देखते हैं रो इज इक्वल्स टू क्या होता है। यहीं से ये डिराइव्ड फॉर्म है, यहीं से डिराइव है, या तो हम लोग यहीं पे सीधे कहें rho is equals to R cross A upon L. ये चीज हमने यहां पे लिखा है कि जो रो इज इक्वल्स टू होता होता है R into A upon L, means resistance और एरिया के प्रोडक्ट और लेंथ से डिवाइड करने के बाद हम लोगों को Resistivity फाइंड होती है। या तो हम लोग ये भी कह सकते हैं कि जो Resistivity होती है वो रेशियो होती है Resistance और क्रॉस सेक्शन एरिया के प्रोडक्ट और लेंथ का। तो ये बात हम लोग समझ गए कि Resistance जो हमारा होता है वो लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया पे डिपेंड करता है, जबकि जो हमारी Resistivity है वो लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया पे डिपेंड नहीं करती। लेकिन चूंकि दोनों को हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, कंडक्टर पढ़ रहे हैं, electricity पढ़ रहे हैं, कंडक्टर के कॉन्सेप्ट को पढ़ रहे हैं, तो यहां पे हम लोग को ये बातें याद रखनी होगी कि टेम्परेचर दोनों को इफेक्ट करेगा, नेचर ऑफ मटेरियल दोनों को इफेक्ट करेगा। और एक बात और बता दें आपसे, जो Resistivity होती है ये कंडक्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। मींस क्या हो रहा है, जिनका Resistance कम होगा उनका कंडक्टेंस ज्यादा, उसमें कंडक्टिविटी ज्यादा होगी। यही कारण है कि जो मेटल और एलॉयज होते हैं उनकी कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि उनका क्या वैल्यू है, ten raise to power minus eight से ten raise to power minus six omega metre की वैल्यू ये शो करते हैं। तो अब हम लोग ये समझ गए कि Resistance और Resistivity. अब आगे हम लोग ये देखेंगे कि Resistance को हम लोग पैरेलल में कैसे अरेंज कर रहे हैं, सीरीज में कैसे अरेंज कर रहे हैं, और उसके बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स भी देखेंगे। चूंकि न्यूमेरिकल्स हमने पिछले काफी समय से हम लोगों ने कुछ नहीं किया है, तो इसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल्स भी देखेंगे। लेकिन ये कॉन्सेप्ट भूलिएगा नहीं। होता क्या, बहुत ही कंफ्यूजन होता है, वहां से एक मार्क्स का दो मार्क्स अक्षर आ जाता है, कभी-कभी मैक्सिमम एसआई यूनिट से आता है कि इसका एसआई यूनिट क्या है, इसका एसआई यूनिट क्या है, तो हम लोग अक्सर कंफ्यूज रहते हैं। और दूसरी बात क्या है कि हम लोग साथ में इसके न्यूमेरिकल्स भी करते चलेंगे ताकि हमें अपने एग्जाम में दिक्कत ना हो।